फिर सासू माँ ने सपना को क्यों नहीं रोका, क्यों जाने दिया? सास ससुर ने इतना बड़ा डिसीजन क्यों लिया? और सपना अगर घर छोड़ के जा रही थी तो क्यों नहीं उसे समझाया ससुर ने? पिछली बार जब हंगामा हुआ तो ससुर ने समझाया था, इस बार क्यों नहीं समझाया? तो दोस्तों आज मैं आप लोगों से इसी के बारे में बात करने वाली हूँ, कुछ बातें आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो नमस्कार दोस्तों, मैं Madhulika आप सबका स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Madhulika UP rbl। जैसे कि आपको मालूम है, सपना घर छोड़ दी है, सपना अपने मायके में जाके नहीं रही। अगर चाहती तो सपना जी अपने मायके में दो चार दिन, महीना पंद्रह दिन रह सकती थी, और जब मामला ठंडा होता तो अपने ससुराल भी पहुंच जाती। मगर सपना ने ये नहीं किया, मायके में जाके नहीं रही। सपना मायके गई थी मगर वहां सिर्फ और सिर्फ एक ही दो दिन रुकी, फिर उसके बाद वो ग्वालियर चली गई। ग्वालियर से उन्होंने सीवी के घर में एक दो दिन गुजारा किया। वहां सीवी ने सपोर्ट किया और उनको घर दिलाया सपना को। सपना आखिर इतना किसके कहने पे आगे बढ़ गई, इतना बड़ा कदम क्यों उठाया आखिर? चलो ठीक है, घर से चली आई थी, गुस्सा हो गई थी। हर घर में झगड़े होते हैं, कोई ऐसा घर नहीं जिन घर में झगड़े ना होते हो। मगर झगड़े हुए तो इतना ज्यादा कि जो तेरा है तू रख ले, मेरा है मैं रख लूं, इतनी सब बातें क्यों हुई? और सपना बहुत दिन से जब वीडियो बनाती थी, सिर्फ और सिर्फ एक कमरे का ही वीडियो क्यों बनाती थी? उसी कमरे का ज़्यादातर उसका वीडियो आता था, बाहर का नहीं, सास ससुर को वीडियो में नहीं लाती थी। क्या रीजन था? तो आज सभी बातों का इस वीडियो में खुलासा होने वाला। आप लोगों से रिक्वेस्ट है वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। जैसे आपको मालूम है, पिछले साल जब राजवीर जी गए थे उस टाइम पे, यानी राजवीर जब सपना को छोड़ के चले गए थे उस टाइम एक सपना के मायके वाले, क्योंकि बच्चे भाई मानते नहीं हैं, और तीन चार साल की सपना की भतीजी थी, तो उनके घर वालों ने एक छोटा सा केक काट लिया था। और शायद हमको लगता वन वीक हो गए थे राजवीर को गए, आठ दस दिन के ऊपर हो ही गए थे।
केक काट लिया था तो सपना के सास ससुर इतना गुस्सा हुए थे। सपना भी अपनी माँ से गुस्सा हुई थी कि मेरा पति गया है और उधर जो है केक काटे हुए। इनके सास ससुर गुस्सा हुए तो सपना भी गुस्सा हुई और उसके बाद सपना ने लगभग एक साल अपनी माँ से बात नहीं किया, ना फोन पे ना ऐसे अपनी माँ से बात ही नहीं किया। अपनी सास ससुर के तरफ खड़ी रही, लड़ी रही और कही कह रही थी कि मैं इनको छोड़ के कभी जाने वाली नहीं हूँ। जब उनके सास ससुर के ऊपर उंगली उठाई गई थी तब भी सपना कह रही थी कि मैं जाने वाली नहीं हूँ। तो ऐसा क्या हुआ, ऐसा क्या हुआ जो सपना को इतनी जल्दी इतना बड़ा डिसीजन लेना पड़ा कि उसको रिसेंटली अपना घर छोड़ना पड़ा और घर छोड़ने के बाद अलग रहने का फैसला भी लिए। ऐसे चाहती तो आठ दस दिन पड़ी रहती मायके में, फिर गुस्सा शांत होता, फिर चली जाती। तो दोस्तों यहाँ पे सपना जो है अपने सास ससुर से बहुत ज़्यादा गुस्सा है। सपना ने कल एक शॉर्ट वीडियो डाला था, उसमें सपना ने लिखा है कि अंशु को क्यों मुझसे दूर किया, मेरा बच्चा मुझसे दूर हो गया, मैं तुम लोगों को कभी ज़िंदगी में माफ़ नहीं कर सकती हूँ। क्योंकि सपना का मानना है कि उसकी पहली बेटी अंशु है। अंशु जब पाँच छः साल की थी सपना को मिली थी। सपना उसका, जैसे अंशु ने बताया, मेरा ड्रेसअप करना, ये करना, सब कुछ भाभी करती थी और भाभी से अटैचमेंट बहुत ज़्यादा था। अब सपना जब ये कह रही कि मैं जो अंशु, क्योंकि भाई उसके जाने के बाद, सूरज के जाने के बाद राजवीर ने संभाला उसको, और राजवीर के जाने के बाद अंशु ने सपना को संभाला। वो है तो छोटी, मगर वो इतना ज़्यादा उसके अंदर, कहते हैं ना कि इतना ज़्यादा वो इज्जत करती थी सपना की, और इतना ज़्यादा समझदार है अंशु। तो अंशु ने, अंशु जो है सपना को संभाला। सपना जब रोती थी तो अंशु उसके साथ रहती थी, समझाती थी और बुझाती थी, एक दोस्त के जैसे, एक बहन के जैसे, एक बेटी के जैसे।
तो सपना का कहना है कि अंशु को क्यों अलग किया? मैंने कहा था अंशु घर से नहीं जाएगी और जो मैंने कही बात है, यानी जो रिकॉर्डिंग मैंने डाली है, मैं सोशल मीडिया पे फिर वापस वीडियो डालूँगी। मैं सबसे हाथ जोड़ के सॉरी बोलूँगी कि मेरी गलती हुई है, अब मैं या मैंने झूठ कहा है, ऐसा कह के मैं वीडियो डालूँगी। मगर उन लोगों ने नहीं माना। सपना के घर में आग कौन लगाया? सपना के घर में आग कौन लगाया? क्योंकि भाई ये लोग प्लॉट ले रहे थे, मथुरा का घर बनवा रहे थे, बहू कमा ही रही है, बेटे चले गए और ससुर जी टीचर हाई हैं और जो भी पैसा है तो इन फ्यूचर इनकी जो बच्चियाँ थी, बच्चियों का भविष्य अच्छा हो रहा था और घर के सारे लोग खुश थे कि चलो अच्छी बात है कि मतलब अब जो लोग चले गए इस दुनिया से वो तो नहीं वापस आ सकते हैं, मगर घर तो चलो बन रहा था, प्रॉपर्टी ली जा रही थी, मगर सपना के रिश्तेदारों ने ही सपना की सास के कान भरे हैं। उसमें से सपना की मौसिया सास है। कहा जा रहा है, लोगों की वीडियो से भी सुने हमने लोगों की बातों से, किस मौसिया सास ने कान भरे हैं सपना की सास के कि तुम वीडियो में ये आती है और ऐसा करती वैसा करती, लड़ाई झगड़ा करवा के दोनों लोग अलग हो जाएँगे, तो जो आगे बढ़ रही, जो प्रॉपर्टी बन रही, जो सब चीज़ संभल रहा, वो चीज़ ना संभल पाए, ऐसा कहना है लोगों का। इधर बात तो ये सपना की हो गई। दोस्तों, किसी ने एक बार भी सोचा है कि उस माँ के दिल में क्या बीत रही होगी? ना तो उसके पास कुछ पाने का है और ना ही कुछ खोने का है। बेटे, पहले बेटे को भगवान ने तीन चार साल पहले ले लिया और दूसरे बेटे को भी एक साल पहले लिया, ले लिया है। अब उसके पास खोने के लिए बचा ही क्या? उस माँ के लिए क्या बचा है? कुछ बचा है? कुछ नहीं बचा, ना खोने के लिए और ना पाने के लिए। हाँ, दो छोटी छोटी बच्चियां थी, उससे क्योंकि कहते हैं पेट बिना खाए नहीं रह सकता, उसी तरह दांत बिना दिखाए नहीं रह सकते। कहा चाहे जितना भी दुख दर्द हो, थोड़ी सी बात में दांत निकल ही आते हैं और पेट में भूख लगी रहती है तो खाना ही पड़ता है। तो मगर फिर भी दिन रात उसके दर्द को कोई नहीं समझ रहा। जो नौ महीने अपनी कोख में बच्चों को रखी है, रखने के बाद पालन पोषण किया, आज वो बच्चे उसके चौबीस पच्चीस साल के हो गए थे और भगवान ने उससे छीन लिया। उस माँ के दुख का दर्द कौन, कोई कल्पना भी नहीं कर सकता कितना दर्द होगा उस माँ को।
और उस पिता को जितना दर्द माँ को हो, उतना पिता को भी नहीं हो सकता। और रही बात सपना की तरफ अगर हम लोग देखते हैं तो सपना जो है अपनी लाइफ, क्योंकि सपना वैसे भी घर ले लिया, वो सपना चाहे तो अपनी लाइफ आगे बढ़ा सकती है। बढ़ाने का मतलब ये है कि सपना अपनी लाइफ में आगे बढ़ सकती है अगर वो चाहे, क्योंकि उसकी एज ही क्या है, कहते इस समय छब्बीस छब्बीस सत्ताईस साल की होगी या छब्बीस साल की होगी, वो दूसरी शादी भी कर सकती है और अपनी बच्चियों के सहारे जी सकती है, बच्चियों के पालन पोषण करने में कि हाँ मेरी बच्ची बड़ी होंगी, कल ये होगा वो होगा। मगर उन बूढ़े माँ बाप का क्या है, क्या है उनके पास? कुछ है? कुछ भी नहीं है। भगवान ने उनके साथ बहुत अन्याय किया और जो लोग इनका घर तोड़ रहे हैं वो भी किसी से कम नहीं, इनके रिश्तेदारों ने ही इनका घर तोड़ा है। क्योंकि सपना ने साफ साफ कहा था पिछली बार जब सब लोगों ने उंगली उठाई थी कि बेटे की मौत का एफआईआर क्यों नहीं कराया जा रहा है, तब इनके माँ बाप के ऊपर यानी सास ससुर के ऊपर उंगली उठाई गई थी। तब सपना ने एक वीडियो डाला था और कहा था मैं अपने माँ बाप के साथ खड़ी हूँ और मैं इनको छोड़ के कभी नहीं जाऊंगी, कहीं नहीं जाऊंगी, कुछ भी हो जाए, जहाँ ये हैं वहाँ मैं हूँ, मैं ही इनकी बहू हूँ, मैं ही इनके बेटे हूँ और मैं ही इनकी बेटी हूँ, सब कुछ मैं हूँ। जब इतना सब कुछ था तो ऐसा क्या हुआ कि सपना को घर छोड़ने में मजबूर किया गया। तो दोस्तों जहां तक लोगों का कहना है, अंशु को जब घर से निकाला गया, क्योंकि अंशु, तो दोस्तों आप लोग इस बात से सहमत हैं कि नहीं? और कितना दर्द होता है उस माँ बाप को कि आज वो आंगन सूना है, कहीं पे वहां किलकार छोटे बच्चों को, गाइस थोड़ा खांसी आ रही थी जिसकी वजह से छोटे बच्चों की आवाजें जो सुनाई हो रहे दे रही थी, किलकारियां पूरे घर में होती, वो घर आज सूना पड़ा है। कल्पना कीजिए कितना दर्द होता है कि उस घर में सिर्फ कौन, सिर्फ माँ और बाप, और पूरा घर सूना, पूरा घर बिखर गया है। पता नहीं किसकी नजर लग गई है। तो दोस्तों मैं तो भगवान से यही प्रेयर करूंगी हाथ जोड़ के कि सपना फिर से सपना और सपना की फैमिली एक हो जाए, यानी कि उसके फादर इन लॉ हैं जो एक हो जाए और साथ में फिर से रहें और अंशु भी आ जाए। क्योंकि कहते हैं हर दिन नया सवेरा होता है, रात गई बात गई, वो सब भूल के लोग आगे बढ़े, फिर एक में रहें। तो दोस्तों आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कितने लोग चाहते हैं सपना वापस अपने घर जाए। और।